तो नमस्तकार सब लोगों को और मेरा जब भी पढ़ाता था तो मुझे एक चीज की कमी हमेशा से फील हुया कि बच्चे पढ़तो लेते हैं मारे क्लास में गहर पे जाके वो अपना काम अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं और हर बच्चो के सेलेक्शन में 60% रोल उनका है इन फैक्ट मैं कहूंगा उससे जादा ही है क्योंकि जरनी उनकी है सेलेक्शन उनका है डॉक्टर उनको बनना है तो इस वजए से वह अपना 60% काम अगर अच्छे से कर लें तो मुझे लगता है कि उनका सेलेक्शन कोई रोक पर नहीं सकता है क्योंकि हर टीचर अपना 40% लगाता है पूरा दम लगाता है अपना 100% देता है और टीचर सो बच्चों को बढ़ाता है तो इसका नाम दिया है वह अस्ती कहां लैक्ट कर रहे हैं तो सेलेक्शन रिस्यू अपनां बढ़ेगा जब हम उन अस्ती पर काम करे है हमने family environment create किया यहां पर उसका नाम दिया है वेदम classes और हम यहां पर family environment इस तरह से कह रहे है कि बच्चा घर पे जो सुविधाई नहीं ले पा रहा है माली जो डिस्ट्रैक्ट हो रहा है टीवी है मोबाइल है उसके पास टीचर नहीं है जो उसे टाउट पूछ पाए दो सवाल करता है तीसरे में फज जाता है छोड़ देता है दी मोटिवेट हो जाता है उसको सपोर्ट के लिए एक खंबा बनके हम उसके जर्नी में रहने के लिए हम यहां पर एक वेदम में था कि इतने बच्चे आएंगे लगभग दो गुने तिन गुने रिस्पॉंस मिला हमें और अभी हम बस स्टाटिंग सेंटर हमने यहां डाला है हम इसको पूरे पट्ना में एक्स्पैंड करेंगे और कॉंसेट यह है कि उसका 80% जो बच्चा नहीं कर पाया किसी वज़ करते हैं और मेरा पढ़ाई तो सब बच्चा कर लेगा पढ़ाई का आदत डलवाना है मेरा काम बस उसको 7-8 गंटे रोजाना हम यहां पर बिठा के पढ़ाएंगे दो गंटे उसमें क्लासेज होगी 5 गंटे हम वहां उसके साथ खड़े रहेंगे और उसको बता के कि आपको 5 गंटे में यह कंब्लीट करना है हम यहां पर इन्वार्मेंट दे रहे हैं हमने उसका ध्यान रखा है कि बच्चों के आँख पे ज्यादा एफेक्ट ना आ है लंबे-लंबे घंटों में पढ़ता है बच्चे के आँख एफेक्ट आ जाती है तो यल्लो लाइटि जैसे धेर सारे प्रोडक्स आपको मिलेंगे से गुमार होम्स गुरु गोविन सिंग्पत चौक पटना सिटी चौक पटना